साथियों नमस्कार, स्वागत अभिनंदन एक बार फिर से मेरे चैनल पर। मैं आपका दोस्त Rajesh Sharma हाजिर हूँ एक बार फिर से आपके सामने रहस्य और रोमांच से भरी हुई कहानी चंद्रकांता संतति खंड एक पार्ट वन का बारहवाँ बयान लेकर के। तो आइए शुरू करते हैं बारहवाँ बयान। अब हम आपको एक दूसरी सरजमीन पर ले चलकर एक दूसरे ही रमणीक स्थान की सैर कराकर तथा इसके साथ ही साथ बड़े बड़े ताज्जुब के खेल और अद्भुत बातों को दिखाकर अपने किस्से का सिलसिला दुरुस्त करना चाहते हैं। मगर यहाँ एक ज़रूरी बात लिखने की इच्छा होती है, जिसके जानने से आगे चलकर आपको कुछ ज़्यादा आनंद मिलेगा। इस जगह बहुत सी अद्भुत बातों को पढ़कर आप ऐसा नहीं समझ लें कि यह तिलिस्म है और इसमें ऐसी बातें हुआ ही करती है, बल्कि उसे दुरुस्त और होने वाली समझकर खूब गौर करें, क्योंकि अभी ये पहला ही किस्सा है। इस संतति के चार हिस्सों में तो हम तिलिस्म का नाम भी नहीं लेंगे, आगे चलकर देखा जाएगा। इस संतति के चार हिस्सों में तो हम तिलिस्म का नाम भी नहीं लेंगे, आगे चल कर के देखा जाएगा। आप ध्यान कर लें कि एक अच्छे रमणीक स्थान में पहुंचकर सैर कर रहे हैं। यह ज़मीन तो लगभग चार हज़ार गज चौड़ी और इतनी ही लंबी होगी। चारों तरफ की चार खूबसूरत पहाड़ियों से घिरी हुई है। बीच की सब्जी और गुलबूटों की बहार देखने ही लायक है। इस कुदरती बगीचे में जंगली फूलों के पेड़ दिखाई देते हैं। उन्हीं से मिले जुले गुलाबों के पेड़ भी बेशुमार हैं और कोई भी ऐसा नहीं जिसमें सुंदर कलियां और फूल न दिखाई देते हों। बीच में बड़े बड़े तीन झरने भी खूबसूरती से बह रहे हैं। बरसात का मौसम है। चारों तरफ के पहाड़ों पर से गिरा हुआ जल इन झरनों में जोश मार रहा है। पूरब की तरफ पहाड़ी के नीचे पहुंचकर ये तीनों झरने एक हो गए हैं और अंदाज से ज़्यादा आया हुआ जल गड्ढे में गिरकर न मालूम कहाँ निकल जाता है। यहाँ की आबो हवा ऐसी उत्तम है कि अगर बरसों का बीमार भी आए तो दो दिन में तंदुरुस्त हो जाए और यहाँ की सैर से कभी नहीं घबराए। बीचों बीच में एक आलीशान इमारत बनी हुई है, मगर चाहे उसमें हर तरह की सफाई क्यों न हो, फिर भी किसी पुराने ज़माने की मालूम होती है। उसी इमारत के सामने एक छोटी सी खूबसूरत बावली बनी हुई है, जिसके चारों तरफ की ज़मीन कुछ ज़्यादा खूबसूरत मालूम पड़ती है और फूल पत्ते भी मौके से लगाए हुए हैं। यह इमारत सुनसान और उदास नहीं है। इसमें पंद्रह बीस नौजवान खूबसूरत औरतों का डेरा है। देखिए, इस शाम के सुहावने समय में वे सब घर से निकलकर चारों तरफ मैदान में घूम घूम कर ज़िंदगी का मज़ा ले रही हैं। सभी खुश हैं, सभी की मस्तानी चाल सभी फूलों को तोड़ तोड़ कर आपस में गेंदबाजी कर रही हैं। हमारे नौजवान नायक कुंवर इंद्रजीत सिंह भी एक हसीन नाजनीन के हाथ में हाथ दिए बावली के पूरब की तरफ टहल रहे हैं। बात बात में हंसी दिल लगी हो रही है, दीन दुनिया की सुध भूले हुए हैं। लीजिए, वे दोनों थककर बावली के किनारे एक खूबसूरत संगमरमर की चट्टान पर बैठ गए और बातचीत होने लगी। इंद्रजीत सिंह, माधवी, मेरा शक किसी तरह नहीं जाता। क्या सचमुच तुम वही हो जो उस दिन गंगा किनारे जंगल में झूला झूल रही थी? माधवी, आप रोज़ मुझसे यही सवाल करते हैं और मैं कसम खाकर इसका जवाब दे चुकी हूँ, मगर अफसोस कि आप बात पर विश्वास नहीं करते। इंद्रजीत सिंह अंगूठी की तरफ देखकर, इस तस्वीर से कुछ फ़र्क मालूम होता है। माधवी, ये दोष मुशव्वर का है, मतलब चित्रकार का है। इंद्रजीत सिंह, खैर जो हो, फिर भी तुमने मुझे अपने बस में कर रखा है। माधवी, जी हाँ ठीक है, मुझसे मिलने का उद्योग तो आप ही ने किया था। इंद्रजीत सिंह, अगर मैं उद्योग नहीं करता तो क्या तुम मुझे ज़बरदस्ती ले आती? माधवी, खैर जाने दीजिए, मैं कबूल करती हूँ कि आपने मेरे ऊपर एहसान किया, बस। इंद्रजीत सिंह हंसकर, बेशक तुम्हारे ऊपर एहसान किया कि दिल और जान तुम्हारे हवाले किए। माधवी शर्मा कर और सिर नीचा करके, बस रहने दीजिए, ज़्यादा सफाई न दीजिए। इंद्रजीत सिंह, अच्छा इन बातों को छोड़ो और अपने वादे को याद करो। आज कौन सा दिन है? बस आज तुम्हारा पूरा हाल सुने बिना नहीं मानूंगा, चाहे जो हो। मगर देखो, फिर उन भारी कस्मों को याद दिलाता हूँ जो मैं कई बार तुम्हें दे चुका हूँ। मुझसे झूठ कभी नहीं बोलना, नहीं तो अफसोस करोगी। माधवी कुछ देर सोचकर, अच्छा आज भर मुझे और माफ़ कीजिए, आपसे बढ़कर मैं दुनिया में किसी को नहीं समझती और आप ही की शपथ खाकर कहती हूँ कि कल जो पूछेंगे सब ठीक ठाक कह दूँगी, कुछ नहीं छिपाऊंगी। आसमान की तरफ देखकर, अब समय हो गया है, मुझे दो घंटे की फुर्सत दीजिए। इंद्रजीत सिंह लंबी सांस लेकर, खैर कल ही सही, जाओ मगर दो घंटे से ज़्यादा नहीं लगाना। माधवी उठी और मकान के अंदर चली गई। उसके जाने के बाद इंद्रजीत सिंह अकेले रह गए और सोचने लगे कि यह माधवी कौन है, इसका कोई बड़ा बुजुर्ग भी है या नहीं, यह अपना हाल क्यों छिपाती है, सुबह शाम दो दो तीन तीन घंटे के लिए कहाँ और किससे मिलने जाती है। इसमें तो कोई शक नहीं कि यह मुझसे मोहब्बत करती है, मगर ताज्जुब है कि मुझे यहाँ क्यों कैद कर रखा है। चाहे यह सरजमीन कैसी ही सुंदर और दिल लुभाने वाली क्यों न हो, फिर भी मेरी तबीयत यहाँ से उचाट हो रही है। क्या करें, कोई तरकीब नहीं सूझती, बाहर का कोई रास्ता नहीं दिखाई देता। ये तो मुमकिन ही नहीं कि पहाड़ चढ़कर कोई पार हो जाए। यह भी दिल नहीं कबूल करता कि इससे किसी तरह रंज करूँ और अपना मतलब निकालूँ, क्योंकि मैं अपनी जान इस पर न्यौछावर कर चुका हूँ।
ऐसी ऐसी बहुत सी बातों को सोचते सोचते इनका जी बेचैन हो गया। घबरा कर उठ खड़े हुए और इधर उधर टहल कर दिल बहलाने लगे। चश्मे का जल निहायत साफ था। बीच की छोटी छोटी खुशरंग कंकरियाँ और तेज़ी के साथ दौड़ती हुई मछलियाँ साफ दिखाई पड़ती थी। इसी की कैफियत देखते हुए किनारे किनारे जाकर दूर निकल गए और वहाँ पहुँचे जहाँ तीनों चश्मों का संगम हो गया था और अंदाज से ज़्यादा पानी जल पहाड़ी के नीचे एक गड्ढे में गिर रहा था। एक बारीक आवाज़ इनके कान में आई। सिर उठाकर पहाड़ की तरफ देखने लगे। ऊपर पंद्रह बीस गज की दूरी पर एक औरत दिखाई पड़ी, जिसे अब तक इन्होंने इस अहाते के अंदर कभी नहीं देखा था। उस औरत ने हाथ के इशारे से ठहरने के लिए कहा तथा ढोंकों की आड़ में जहाँ तक बन पड़ा अपने को छिपाती हुई नीचे उतर आई और आड़ देकर इंद्रजीत सिंह के पास इस तरह खड़ी हो गई जिससे उस नौजवान लड़कियों में से कोई उसे देखने न पावे, जो यहाँ की रहने वालियाँ चारों तरफ घूमकर चुहलबाजी में दिल बहला रही है और जिनका कुछ हाल हम ऊपर लिखाए हैं। उस औरत ने एक लपेटा हुआ कागज़ इंद्रजीत सिंह के हाथ में दिया। इन्होंने कुछ पूछना चाहा, मगर उसने साथ ही ये कहकर कुमार का मुँह बंद कर दिया कि बस जो कुछ है इसी चिट्ठी से आपको मालूम हो जाएगा। मैं जुबानी कुछ कहना नहीं चाहती और न यहाँ ठहरने का मौका है, क्योंकि कोई देख लेगा तो हम दोनों ऐसी आफत में फंस जाएंगे जिससे छुटकारा मुश्किल होगा। मैं उसी की लौंडी हूँ जिसने यह चिट्ठी आपके पास भेजी है। उसकी बात का इंद्रजीत सिंह क्या जवाब देंगे, इसका इंतज़ार न करके वह औरत पहाड़ी पर चढ़ गई और चालीस पचास हाथ जाकर एक गड्ढे में घुसकर न मालूम कहाँ लोप हो गई। इंद्रजीत सिंह ताज्जुब में आकर खड़े आधी घड़ी तक उस तरफ देखते रहे, मगर फिर वह नज़र न आई। लाचार होकर इन्होंने कागज़ खोला और बड़े गौर से पढ़ने लगे। यह लिखा था, हाय, मैंने तस्वीर बनाकर अपने को आपके हाथ में सौंपा, मगर आपने मेरी कुछ भी खबर नहीं ली, बल्कि एक दूसरी ही औरत के फंदे में फंस गए जिसने मेरी सूरत बना आपको पूरा धोखा दिया। सच है, वह परी जमाल जब आपके बगल में बैठी है तो फिर मेरी सुध क्यों आने लगी। आपको मेरी ही कसम है, पढ़ने के बाद इस चिट्ठी के इतने टुकड़े कर डालिए कि एक अक्षर भी दुरुस्त न बचने पाए। आपकी दासी किशोरी। इस चिट्ठी को पढ़ते ही कुमार के कलेजे में एक धड़कन सी पैदा हुई। घबरा कर एक चट्टान पर बैठ गए और सोचने लगे, मैंने पहले ही कहा था कि इस तस्वीर से उसकी सूरत नहीं मिलती, चाहे यह कितनी हसीन और खूबसूरत क्यों न हो, मगर मैंने तो अपने को उसी के हाथ बेच डाला है जिसकी तस्वीर खुशकिस्मती से अब तक मेरे हाथ में मौजूद है।
अब क्या करना चाहिए? यकायक इससे तकरार करना भी मुनासिब नहीं। अगर यह इसी जगह मुझे छोड़कर चली जाए और अपनी सहेलियों को भी लेती जाए तो मैं क्या करूँगा? घबरा कर सिवाय प्राण दे देने के और क्या कर सकता हूँ? क्योंकि यहाँ से निकलने का रास्ता मालूम नहीं। यह भी नहीं हो सकता कि इन पहाड़ियों पर चढ़कर पार हो जाऊँ, क्योंकि सिवाय ऊँची सीधी चट्टानों के चढ़ने लायक रास्ता कहीं भी नहीं मालूम पड़ता। खैर जो हो, आज मैं ज़रूर उसके दिल में कुछ खुटका पैदा करूँगा। नहीं नहीं, आज भर और चुप रहना चाहिए। कल उसने अपना हाल कहने का वादा किया ही है, आखिर कुछ न कुछ झूठ ज़रूर करेगी। बस उसी समय टोकूँगा। हाँ, एक बात और है, कुछ रुक कर अच्छा देखा जाएगा। यह औरत जो मुझे चिट्ठी दे गई है, यहाँ किस तरह पहुँची? पहाड़ी की तरफ देखकर, जितनी दूर ऊंचे उसे मैंने देखा था, वहाँ तक तो चढ़ जाने का रास्ता मालूम होता है। शायद इतनी दूर तक लोगों की आमदरफ्त होती होगी। खैर, ऊपर चलकर देखूँ तो सही कि बाहर निकल जाने के लिए कोई सुरंग तो नहीं है। इंद्रजीत सिंह उस पहाड़ी पर वहाँ तक चढ़ गए जहाँ वह औरत नज़र आई थी। ढूँढने से एक सुरंग ऐसी नज़र आई जिसमें आदमी बखूबी घुस सकता था। इन्हें विश्वास हो गया कि इसी राह से वह आई थी और बेशक हम भी इसी राह से बाहर हो जाएंगे। खुशी खुशी उस सुरंग में घुसे। दस बारह कदम अंधेरे में गए होंगे कि पैर के नीचे जल मालूम पड़ा। ज्यों-ज्यों आगे जाते थे जल ज़्यादा जान पड़ता था, मगर यह भी हौसला कि बराबर चलते ही गए। जब गले बराबर जल में जा पहुँचे और मालूम हुआ कि आगे ऊपर चट्टान जल के साथ मिली हुई है, तैर कर भी कोई नहीं जा सकता और रास्ता बिल्कुल नीचे की तरफ झुकता है, अर्थात ढलवा ही मिल जाता है, तो लाचार होकर लौट आए। मगर उन्हें विश्वास हो गया कि वह औरत ज़रूर इसी राह से आई थी, क्योंकि उसे गीले कपड़े पहने इन्होंने देखा भी था। वे औरतें जो पहाड़ी के बीच वाले दिलचस्प मैदान में घूम रही थी, इंद्रजीत सिंह को कहीं न देख घबरा गई और दौड़ती हुई उस हवेली के अंदर पहुंची जिसका जिक्र हम ऊपर कराए हैं। तमाम मकान छान डाला। जब पता नहीं लगा तो उन्हीं में से एक बोली, बस अब सुरंग के पास चलना चाहिए, ज़रूर उसी जगह होंगे। आखिर वे सब औरतें वहाँ पहुँची जहाँ सुरंग के बाहर निकलकर गीले कपड़े पहने इंद्रजीत सिंह खड़े कुछ सोच रहे थे। इंद्रजीत सिंह को सोच विचार करते और सुरंग में आते जाते दो घंटे लग गए। रात हो गई थी। चंद्रमा पहले ही से निकले हुए थे, जिसकी चांदनी ने इस दिलचस्प ज़मीन में फैलकर अजीब समा जमा रखा था। दो घंटे बीत जाने पर माधवी भी लौट आई थी, मगर उस मकान में या उसके चारों तरफ अपनी किसी लड़की या सहेली को न देख घबरा गई और उस समय तो उसका कलेजा और भी दहलने लगा जब उसने देखा कि अभी तक घर में चिराग तक नहीं जला। उसने भी इधर उधर ढूंढना नापसंद किया और सीधे उसी सुरंग के पास पहुंची। अपनी सब सखियों और लड़कियों को भी वहां पाया और ये भी देखा कि इंद्रजीत सिंह गीले कपड़े पहने सुरंग के मुहाने से नीचे की तरफ आ रहे हैं। क्रोध में भरी माधवी ने अपनी सखियों की तरफ देखकर धीरे से कहा, लानत है तुम लोगों की गफलत पर, इसलिए तुम हराम खोरिनों को मैंने यहाँ रखा था। गुस्सा ज़्यादा चढ़ाया था और होठ कांप रहे थे, इससे कुछ और ज़्यादा न कह सकी। फिर भी इंद्रजीत सिंह के नीचे आने तक बड़ी कोशिश में माधवी ने अपने गुस्से को पचाया और बनावटी तौर पर हंसकर इंद्रजीत सिंह से पूछा, क्या आप उस नहर के अंदर गए थे? इंद्रजीत सिंह, हाँ। माधवी, भला यह कौन सी नादानी थी, न मालूम इसके अंदर कितने कीड़े मकोड़े सांप बिच्छू होंगे। हम लोगों को तो डर के मारे कभी यहाँ खड़े होने का भी हौसला नहीं पड़ता। इंद्रजीत सिंह घूमते फिरते चश्मे का तमाशा देखते यहाँ तक आ पहुँचे। जी में आया कि देखें ये गुफा कितनी दूर तक चली गई है। जब अंदर गए तो पानी में भीग कर लौटना पड़ा। माधवी, खैर चलिए कपड़े बदलिए। कुंवर इंद्रजीत सिंह का ख्याल और भी मजबूत हो गया। वह सोचने लगे कि इस सुरंग में ज़रूर कोई भेद है, तभी तो ये सब घबराई हुई यहाँ आ जमा हुई। इंद्रजीत सिंह आज तमाम रात सोच विचार में पड़े रहे। इनके रंग ढंग से माधवी का भी माथा ठनका और वह भी रात भर चारों तरफ ख्याल दौड़ाती रही। तो प्रिय साथियों, आज के वीडियो में हम इतनी बात करेंगे और अगले वीडियो में फिर इस रहस्य और रोमांच से भरी हुई कहानी का अगला बयान लेकर के मैं आपका दोस्त Rajesh Sharma फिर आपके सामने हाजिर होऊंगा। तब तक के लिए आप सभी को good bye, thank you very much for watching.